आज के पाठ का शीर्षक है रस सिद्धांत। आज के पाठ के अध्ययन के उपरांत आप भरत मुनि के प्रसिद्ध रस सूत्र का परिचय प्राप्त कर सकेंगे, रस सिद्धांत से सम्यक परिचय प्राप्त कर सकेंगे, रस के अर्थ व उसकी परिभाषा को जान सकेंगे, रस के विभिन्न प्रकारों व रस के अवयवों को समझ सकेंगे, रस सिद्धांत की प्रमुख व्याख्याओं और उनके व्याख्याकारों से परिचय प्राप्त कर सकेंगे, साधारणीकरण की अवधारणा को समझ सकेंगे और रस के स्वरूप को भी समझ सकेंगे। भारतीय काव्यशास्त्र रस को सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानता है। काव्यशास्त्र ही नहीं, अपितु भारतीय जीवन दृष्टि में भी रस की प्रतिष्ठा निर्विवाद रूप से स्वीकृत है। तभी तो हमारे जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में रस शब्द का इस्तेमाल होता आया है। वह आस्वाद या आनंद के रूप में भी प्रयुक्त हुआ है। रस को आध्यात्मिक महिमा से मंडित करते हुए उसे रसो व सह तक कहा गया है, अर्थात रस परमात्मा है। नाट्यशास्त्र के प्रणेता आचार्य भरत ने तो जीवन के लिए इसे अनिवार्य मानते हुए यहाँ तक कहा है कि न ही राद ऋते कश्चिदर्थः प्रवर्तते। इसका अर्थ ये है कि रस के बिना जीवन का कोई उद्देश्य नहीं है। इस प्रकार भारतीय जीवन पद्धति रस को लौकिक और आध्यात्मिक दोनों ही रूपों में अत्यंत महत्वपूर्ण और मूल्यवान मानती है। भारतीय एवं पाश्चात्य सभी तरह के काव्य चिंतन की परंपरा में काव्यानंद को स्वीकृति प्राप्त है। कहा जा सकता है कि किसी कविता को पढ़ने, सुनने या नाटक अथवा एकांकी आदि को देखने से हमें एक विशेष प्रकार के आनंद की अनुभूति होती है। यह आनंदानुभूति ही रस है। इस संबंध में संस्कृत परंपरा के प्रकांड पंडित विद्वान आचार्य बलदेव उपाध्याय ने स्पष्ट रूप से लिखा है कि काव्य के सुनने या पढ़ने से श्रोता या पाठक के चित्त में जो विलक्षण अलौकिक आनंद आता है, उसी का नाम रस है। रस के अवयव कौन-कौन से हैं, यह जानने के लिए हमें भरत मुनि के प्रसिद्ध रस सूत्र को समझना पड़ेगा। उनका रस सूत्र है विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगाद रस निष्पत्ति, अर्थात विभाव, अनुभाव व संचारी भावों का स्थायी भाव से संयोग होने पर ही रस की निष्पत्ति होती है। रस के इन अवयवों या अंगों को संक्षेप में इस प्रकार समझ सकते हैं।
किसी काव्य के सुनने, पढ़ने, नाटक या एकांकी आदि को देखते समय जो भाव सहृदय के चित्त में आदि से अंत तक विद्यमान रहते हैं, उन्हें ही स्थायी भाव कहते हैं। स्थायी भाव से अभिप्राय प्रधान या मूल भाव से है। स्थायी भाव को सरल रूप से समझने के लिए ये कहा जा सकता है कि जो भाव सहृदय के चित्त में वासना के रूप में मौजूद रहता है और जिसे अनुकूल या विपरीत भाव छिपा या दबा न सकते हों और जो विभावादि के मेल से रस रूप में परिणित होता है, उसे स्थायी भाव की संज्ञा प्राप्त होती है। अनुभाव व संचारी भाव जिस किसी भाव को पुष्टि प्रदान करते हों, उसे ही स्थायी भाव कहा जाता है। स्थायी भाव की तीन विशेषताएँ हैं। पहली, आस्वाद्यत्व, दूसरी, उत्कटत्व और तीसरी, सर्वजन सुलभता। प्रारंभ में स्थायी भावों की कुल संख्या नौ मानी गई थी, किंतु क्रमशः आचार्य विश्वनाथ ने वत्सल और आचार्य रूप गोस्वामी ने भगवत विषयक रहित भक्ति को स्थायी भाव के रूप में मान्यता प्रदान की। इसके पश्चात इनकी कुल संख्या ग्यारह हो गई। इस प्रकार रसों और स्थायी भावों की संख्या ग्यारह है। श्रृंगार रस, स्थायी भाव रति, हास्य रस, स्थायी भाव हास, करुण रस, स्थायी भाव शोक, रौद्र रस, स्थायी भाव क्रोध, वीर रस, स्थायी भाव उत्साह, भयानक रस, स्थायी भाव भय, बीभत्स रस, स्थायी भाव जुगुप्सा, अद्भुत रस, स्थायी भाव विस्मय, शांत रस, स्थायी भाव निर्वेद या शम, वात्सल्य रस, स्थायी भाव वत्सल, भक्ति रस, स्थायी भाव भगवत विषयक रति। इसे व्यभिचारी भाव भी कहते हैं। ये भाव स्थायी भावों की पुष्टि के लिए सक्रिय होते हैं और स्थायी भावों में ही आविर्भूत व तिरोहित होते परिलक्षित होते हैं। संचारी से आशय है संचरण करने वाला। संचारी भाव या व्यभिचारी भाव तैंतीस प्रकार के होते हैं, जिनको इस तरह प्रस्तुत किया जा सकता है। अपस्मार, अमर्ष, अलसता, अवहित्था, आवेग, असूया, उग्रता, उन्माद, औत्सुक्य, गर्व, ग्लानि, चपलता, चिंता, जड़ता, दैन्य, धृति, निद्रा, निर्वेद, मति, मद, मरण, मोह, लज्जा, विबोध, वितर्क, व्याधि, विषाद, शंका, श्रम, संत्रास, स्मृति, स्वप्न और हर्ष। स्थायी भावों के पोषण के लिए संचारी भावों की आवश्यकता होती है।
सहृदय के चित्त में वासना रूप में मौजूद स्थायी भावों को आस्वादन के योग्य बनाने वाले कारक तत्वों को विभाव कहा जाता है। यह सोए हुए भावों को जगाते और तेज करते हैं। दूसरे शब्दों में विभाव सहृदय चित्त में विद्यमान सुप्त भावों को उद्बुद्ध एवं प्रदीप्त करते हैं। विभाव के दो प्रकार माने गए हैं, आलंबन विभाव और उद्दीपन विभाव। आलंबन विभाव के भी दो भेद स्वीकार किए गए हैं, आश्रय और विषय। जिस व्यक्ति या पदार्थ के अवलंब से सहृदय के चित्त में स्थायी भाव का स्फुरण होता है, उसे ही आलंबन विभाव कहा जाता है। उदाहरण के लिए शकुंतला को देखने पर राजा दुष्यंत के हृदय में रति भाव जागृत हुआ। इस प्रकार शकुंतला आलंबन है। आश्रय का अर्थ है आधार, अर्थात काव्य, नाटक आदि में रति आदि स्थायी भाव जिसे अनुभव होते हैं उसे आश्रय कहते हैं। शकुंतला को देखने से राजा दुष्यंत के चित्त में रति भाव जागृत हुआ, इसलिए दुष्यंत आश्रय है। वे सभी कारक जो स्थायी भाव को उद्दीप्त करने का कार्य करते हैं, उद्दीपन विभाव कहलाते हैं। प्रत्येक रस के अपने विशिष्ट उद्दीपन होते हैं। मांसल एवं सुंदर कलेवर, आकर्षक वस्त्राभूषण एवं आंगिक चेष्टाएँ रति आदि भाव को वृद्धि प्रदान करती हैं, इसलिए उन्हें उद्दीपन कहा जाएगा। आचार्य भरत ने अभिनय को अनुभव गोचर बनाने वाले साधन को अनुभाव माना है। सहृदय चित्त में स्थायी भाव के उदय होने के बाद जो शारीरिक विकार दृष्टिगोचर होते हैं, उन्हें अनुभाव कहा जाता है। अनुभाव के पाँच प्रकार हैं: कायिक अनुभाव, वाचिक अनुभाव, सात्विक अनुभाव, मानसिक अनुभाव और आहार्य। इन अनुभावों की चर्चा इस प्रकार है। कायिक अनुभाव। स्थायी भाव का अनुभव कराने वाली आंगिक चेष्टाएँ अनुभाव के अंतर्गत सम्मिलित हैं। इनमें कटाक्षपात, चुंबन, भ्रू संचलन आदि क्रियाएँ गण्य हैं। वाचिक अनुभाव। वाणी के द्वारा सहृदय के स्थायी भाव का सम्यक ज्ञान प्राप्त हो जाता है, इसे ही वाचिक अनुभाव कहा जाता है। सात्विक अनुभाव। मनुष्य के स्वाभाविक शारीरिक परिवर्तन जिस पर उसका कोई नियंत्रण नहीं होता है, सात्विक अनुभाव के अंतर्गत आता है। इनकी संख्या आठ मानी गई है। ये हैं स्तंभ, स्वेद, रोमांच, स्वरभंग, वेपथु, कंपन, वैवर्ण्य, अश्रु और प्रलय। मानसिक अनुभाव। अंतःकरण के भावों के अनुसार मन में हर्ष, विषाद आदि का अनुभव होता है, इसे ही मानसिक अनुभाव कहा जाता है। आहार्य। चित्त में विद्यमान भावों के अनुरूप कृत्रिम वेशभूषा धारण करना आहार्य अनुभाव कहलाता है।
अब हम रसों के बारे में जानेंगे। इसका स्थायी भाव रति है। रति नामक स्थायी भाव के विभाव, अनुभाव एवं संचारी भावों से संयोग से श्रृंगार रस निष्पन्न होता है। इसके संयोग श्रृंगार व वियोग या विप्रलंब श्रृंगार नाम से दो भेद हैं। संयोग श्रृंगार। जिस रचना में नायक व नायिका के प्रेममय मिलन का, उनके संभाषण, आलिंगन, चुंबन आदि का चित्रण होता है, वहाँ संयोग श्रृंगार होता है। उदाहरण, बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, सौह करे भौहन हंसे, दैन कहे नट जाए। यहाँ इस दोहे में रति स्थायी भाव है, राधा आश्रय और श्री कृष्ण आलंबन है। राधा की चेष्टाएँ उद्दीपन हैं, शपथ लेना, हंसना, नट जाना अनुभाव हैं और हर्ष, आवेग, उत्सुकता आदि संचारी भाव हैं। यहाँ इन सबसे पोषित होकर हुआ रति भाव श्रृंगार रस के रूप में परिणत हुआ है। वियोग या विप्रलंब श्रृंगार। वियोग श्रृंगार उसे कहते हैं जहाँ नायक एवं नायिका के बीच प्रेम होने पर भी समागम ना हो पाए, जहाँ नायक नायिका के वियुक्त होने का चित्रण उपलब्ध हो, वहाँ वियोग श्रृंगार की स्थिति होती है। यह चार प्रकार का होता है: पूर्वराग, मान, प्रवास और करुण। पूर्वराग, नायक और नायिका के मिलन से पहले हृदय में उत्पन्न अनुराग ही पूर्वराग कहलाता है। नायक नायिका में पूर्वराग प्रत्यक्ष दर्शन, चित्र दर्शन या गुण श्रवण से होता है। मान का अर्थ है रूठना। जहाँ नायिका प्रेम में नायक से रूठती है वहाँ प्रणय मान होता है, और जहाँ ईर्ष्या से रूठती है वहाँ ईर्ष्या मान होता है। प्रवास, नायक व नायिका में से किसी एक का प्रवासी होना अर्थात अन्यत्र चले जाना प्रवास कहलाता है। करुण, जहाँ किसी कारण से नायक नायिका का मिलन संभव ना हो किंतु मिलन की क्षीण आशा विद्यमान हो तो वहाँ करुण वियोग श्रृंगार होता है। विरह या वियोग की दशाएँ दस मानी गई हैं। अभिलाषा, इस वियोग दशा में मिलन की लालसा अभिलाषा कहलाती है। चिंता, स्मरण, संयोग दशा में नायक नायिका के मध्य हुए हास परिहास आदि की स्मृतियां ही स्मरण कहलाती हैं। गुण कथन, प्रिय के गुणों का कथन ही गुण कथन है। उद्वेग, किसी काम में मन का ना लगना उद्वेग कहलाता है। प्रलाप, विरह के आधिक्य के कारण विरही जब अनर्गल बातें करने लगता है तब प्रलाप नामक विरह दशा होती है। उन्माद, पागलपन विरहाधिक्य के कारण विक्षिप्त चित्त होना ही उन्माद है। जड़ता, विरह के कारण शरीर का निश्चेष्ट होना ही जड़ता है।
व्याधि, विरहाधिक्य से शरीर का पीला पड़ना, कमज़ोर होना, लंबी सांस लेना ही व्याधि है। मरण, विरह की अधिकता से मृत्यु के समान पीड़ा का अनुभव मरण दशा कहलाता है। इसमें हास नामक स्थायी भाव का विभाव, अनुभाव व संचारी भावों से संयोग होता है तो हास्य रस निष्पन्न होता है। हास्य विकृत वेशभूषा, आकार, वाणी व चेष्टा के कारण उत्पन्न होता है। विंध्य के बासी उदासी तपो व्रतधारी महाबिनु नारी दुखारे, गौतम तीय तरी तुलसी सो कथा मुनि ने मुनि वृंद सुखारे, हुए हैं सिला सब चंद्रमुखी परसे पद मंजुल कंज तिहारे, कीनी भली रघुनायक जू करुणा करी कानन को पगुधारे। इस उदाहरण में हास नामक स्थायी भाव है। आलंबन श्री राम है और आश्रय है मुनिवृंद। गौतम की पत्नी अहिल्या का उद्धार उद्दीपन है। मुनिवृंद का कथा श्रवण अनुभाव और हर्ष, उत्सुकता, चंचलता आदि संचारी भाव हैं। इन सब के मेल से हास्य रस की निष्पत्ति संभव हुई है। जहाँ उत्साह नामक स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भावों से संयोग करता है, वहाँ वीर रस निष्पन्न होता है। वीर रस के चार भेद माने गए हैं: युद्धवीर, दानवीर, दयावीर और धर्मवीर। उदाहरण इस प्रकार है। जय के दृढ़ विश्वास युक्त थे दीप्तिमान जिनके मुखमंडल, पर्वत को भी खंड खंड कर रजकण कर देने को चंचल, फड़क रहे थे अति प्रचंड भुजदंड शत्रु मर्दन को विह्वल, ग्राम ग्राम से निकल निकल कर ऐसे युवक चले। इस उदाहरण में वीर रस है, उत्साह स्थायी भाव है, आश्रय युवक हैं, आलंबन शत्रु हैं, अनुभाव मुख का दीप्तिमान होना और भुजाओं का फड़कना है, संचारी भाव हर्ष, चपलता और आत्मविश्वास है। जब शोक नामक स्थायी भाव का विभाव, अनुभाव व संचारी भावों से संयोग होता है तो करुण रस की निष्पत्ति होती है। इस रस का कारण अनिष्ट वस्तु की हानि, प्रेमी का चिरवियोग, अनिष्ट वस्तु का लाभ अथवा अर्थ हानि होता है। उदाहरण के लिए, जथा पंख बिनु खग अति दीना, मनि बिनु फनि करिबर कर हीना, अस सम जीवन बंधु बिनु तो हो, जौ जड़ देव जियावे मोही। इस उदाहरण में शोक स्थायी भाव है। लक्ष्मण का मूर्छित शरीर आलंबन व श्री राम आश्रय हैं। अर्धरात्रि व्यतीत हो जाने पर भी हनुमान का संजीवनी बूटी के साथ उपस्थित न होना उद्दीपन है। श्री राम का रुदन अनुभाव है। स्मृति, दैन्य, चिंता, जड़ता आदि संचारी भाव हैं। इन सबके संयोग से यहाँ करुण रस निष्पन्न है।
जहाँ क्रोध नामक स्थायी भाव विभावादि के साथ संयोग करता है, वहाँ रौद्र रस निष्पन्न होता है। इसका आलंबन अपकार करने वाला व्यक्ति, शत्रु आदि हैं। अपमान या निंदा करने वाले वचन उद्दीपन है। शस्त्र को बार बार चमकाना, डींगे हाँकना, प्रतिज्ञा करना, ज़मीन पर चोट करना, ऊँट चबाना आदि अनुभाव हैं। अमर्ष, मद, स्मृति, चंचलता, असूया, उग्रता, वेग आदि संचारी भाव हैं। रे नृप बालक काल बस बोलत तो ही न संभार, धनु ही सम त्रिपुरारी धनु विदित सकल संसार। इस उदाहरण में क्रोध स्थायी भाव है। श्री राम लक्ष्मण आलंबन व परशुराम आश्रय हैं। लक्ष्मण के व्यंग्य बाण, टूटा हुआ धनुष, उद्दीपन और परशुराम का परशु दिखाना व कटु वचन कहना अनुभाव हैं। आवेग, उग्रता, असूया आदि संचारी भाव हैं। इन सबके संयोग से यहाँ रौद्र रस की निष्पत्ति हो रही है। भय नामक स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव से पुष्ट होकर भयानक रस की निष्पत्ति होती है। भय का कारण भय उत्पन्न करने वाली वस्तुओं का दर्शन, उनका श्रवण या शत्रु आदि का आतंक होता है। इसका उदाहरण, लंका की सेना तो कपि के गर्जन रव से कांप गई, हनुमान के भीषण दर्शन से विनाश को भांप गई। उस कंपित शंकित सेना पर कपिनाहर की जब मार पड़ी, त्राही त्राही शिव त्राही त्राही शिव की सब ओर पुकार पड़ी। इस उदाहरण में भय स्थायी भाव, युद्ध संलग्न हनुमान आलंबन और लंका की सेना आश्रय है। सेना का कांपना व त्राही त्राही करना अनुभाव है। चिंता, त्रास, विषाद आदि संचारी भाव हैं। जुगुप्सा या घृणा इस रस का स्थायी भाव है। जुगुप्सा स्थायी भाव विभावादि से पोषित होकर बीभत्स रस की निष्पत्ति करता है। इसका उदाहरण इस प्रकार है। रिपु आतन की कुंडली करी जोगिनी चबात, पीवही में पागी मनो जुवती जलेबी खात। इस उदाहरण में बीभत्स रस की उपलब्धि है। इसका स्थायी भाव जुगुप्सा या घृणा है। इसका आश्रय दर्शक, आलंबन जोगिनी, उद्दीपन आंतों को पीब में पाग पाकर खाना व रोमांच, नाक भौं सिकोड़ना, आँखें बंद करना आदि अनुभाव व आवेग आदि संचारी भाव हैं।
असाधारण वस्तु या घटना को देखकर या सुनकर जब विस्मय स्थायी भाव का पोषण हो, तब अद्भुत रस निष्पन्न होता है। उदाहरण के लिए, इहाँ उहाँ दुई बालक देखा, मतिभ्रम मोर की तोर विशेषा। देख राम जननी अकुलानी, प्रभु हंसी दीन मधुर मुस्कानी। देखा वा मातई निज अद्भुत रूप अखंड, रोम रोम प्रति लागे कोटि कोटि ब्रह्मंड। इस उदाहरण में राम का अलौकिक रूप आलंबन और माता कौशल्या आश्रय हैं। यत्र तत्र सर्वत्र श्री राम और लक्ष्मण का दिखाई पड़ना वह उनकी अलौकिकता उद्दीपन है। माता की व्याकुलता, उन्हें विस्मय होना अनुभाव है। दैन्य, भय, उत्सुकता आदि व्यभिचारी या संचारी भाव हैं। शम या निर्वेद नामक स्थायी भाव का विभाव, अनुभाव एवं संचारी भावों से संयोग होने पर शांत रस निष्पन्न होता है। संसार या शरीर की नश्वरता का सम्यक ज्ञान होने से एक प्रकार का औदासीन्य प्रकट होता है। ऐसे में शांत रस उत्पन्न होता है। यह तत्वज्ञान से भी संभव है। उदाहरण के लिए, अब लो नसानी अब न नसै हो, राम कृपा भवनिसा सिरानी जागे फिर न डसै हो, पाए ऊ नाम चारु चिंतामणि उर करते न खिसै हो, श्याम रूप सुचि रुचिर कसौटी चित कंचन ही कसै हो, परवस जानि हस्यों इन इंद्रिन निज बस हुए न हंसै हो, मनु मधुकही परन करी तुलसी रघुपति पद कमल बसै हों। तो उदाहरण में निर्वेद स्थायी भाव है, सांसारिक नश्वरता का ज्ञान आलंबन है और कवि स्वयं आश्रय है। पश्चाताप और भगवान को हृदय में धारण करने का प्रण ही उद्दीपन है। पश्चाताप वाणी से प्रकट करना और संसार की असारता का कथन ही वाचिक अनुभाव है। अपने छोटे के ऊपर वात्सल्य का भाव प्रकट होता है। यही वत्सल नामक स्थायी भाव से पुष्ट होकर वात्सल्य रस में परिणत हो जाता है। इसे साहित्य दर्पणकार आचार्य विश्वनाथ ने रस के रूप में मान्यता प्रदान की है। इसके संयोग वात्सल्य और वियोग वात्सल्य नामक दो भेद हैं। कबहू ससी मांगत आरी करे, कबहू प्रतिबिंब निहारी डरे, कबहू करताल बजाई के नाचत, मातु सबे मन मोद भरें। कबहू ऋषियाई कहें हटिके पुनि लेत सोई जही लागी अरें, अवधेश के बालक चारी सदा तुलसी मन मंदिर में बिहरें। इस उदाहरण में दशरथ के चारों बेटों की नाना प्रकार की बाल लीलाओं को देखकर वत्सल नामक स्थायी भाव उत्पन्न हुआ है, इसलिए यहाँ पर वात्सल्य रस है।
भक्ति रस के विषय में आचार्यगण एकमत नहीं है। पुराने आचार्य इसे भगवत विषयक रति मानते हुए इसे भाव कोटि में स्थान देते थे, परंतु वैष्णव आचार्यों ने इसे बहुत महत्व दिया। वे इसे सर्वश्रेष्ठ आदि रस तक मानते हैं। रूप गोस्वामी के उज्ज्वल नीलमणि और भक्ति रसामृता सिंधु में इसकी प्रमुखता से चर्चा हुई है। जहाँ ईश्वर विषयक रति, विभाव, अनुभाव और संचारी भावों के संयोग से परिपुष्ट होती है, वहाँ भक्ति रस की निष्पत्ति होती है। चरण कमल बंदो हरिराई, जा की कृपा पंगु गिरी लांघे, अंधे को सब कछु दरसाई। बहिरो सुने मूक पुनि बोले, रंक चले सिर छत्र धराई। सूरदास स्वामी करुणा में बार बार बंदों ते ही पाई। इस उदाहरण में प्रभु या ईश्वर विषयक रति, स्थायी भाव, हरि आलंबन, भक्ताश्रय है। ईश्वर के ऐश्वर्य का मान या गान अनुभाव है। हर्ष, दैन्य, गर्व आदि संचारी भाव हैं। इनसे पुष्ट होकर भक्ति रस निष्पन्न हो रहा है। भरत मुनि ने अपने नाट्यशास्त्र में रस सूत्र प्रस्तुत करते हुए रस निष्पत्ति की चर्चा की है। उनका रस सूत्र है, विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगाद्रस निष्पत्ति। अलग अलग टीकाकारों ने इसकी अलग अलग तरह से व्याख्या की है। सबसे पहले हम आचार्य भट्ट लोल्लट के उत्पत्तिवाद के बारे में जानेंगे। आचार्य भट्ट लोल्लट की रस सूत्र की व्याख्या के अनुभाव, विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव, इन तीनों के सम्यक योग होने से रस की निष्पत्ति या उत्पत्ति होती है, परंतु ये तीनों रस के लिए एक जैसे कारण नहीं होते हैं। विभाव रस उत्पन्न करता है, इसलिए रस होता है उत्पाद्य और विभाव होता है उत्पादन। अनुभाव रस को प्रतीति योग्य बनाते हैं, अर्थात अनुभावों से ही पता चलता है कि अमुक व्यक्ति के हृदय में रस की उत्पत्ति हुई है। संचारी भावों के द्वारा रस की पुष्टि होती है, अतः दोनों में पोष्य पोषक भाव का संबंध है। इस प्रकार उक्त सूत्र के अनुसार विभाव, अनुभाव व संचारी भाव रस के प्रति तीन प्रकार से उत्पादन की क्षमता रखते हैं और इन तीनों के संयोग से रस की उत्पत्ति होती है। यही लोल्लट का उत्पत्तिवाद है। आचार्य शंकुक का अनुमितिवाद। शंकुक ने लोल्लट के उत्पत्तिवाद का खंडन करते हुए भरत के रस सूत्र की अपनी नई व्याख्या प्रस्तुत की, जिसे अनुमितिवाद नाम से ख्याति प्राप्त हुई। उनकी मान्यता है कि विभावादि अनुमापक और रस अनुमाप्य होता है। इस प्रकार विभावादि और रस में अनुमापक अनुमाप्य संबंध होता है। शंकुक का मानना है कि स्थायी भाव अनुकार्य राम आदि में ही होता है। नट या अभिनेता द्वारा उसका अनुकरण करने से यह प्रतीत होता है कि वह भी स्थायी भाव का अनुभव कर रहा है। स्थायी भाव के अनुकरण के द्वारा सामाजिकों को आनंद की प्राप्ति होती है।
आचार्य शंकुक नैयायिक थे। उनका रस निष्पत्ति सिद्धांत अनुमितिवाद न्याय सम्मत है। न्याय दर्शन की मान्यता अनुसार ज्ञान चार तरह से प्राप्त कर सकते हैं: वस्तु के प्रत्यक्ष दर्शन, अनुमान, उपमान व शब्द द्वारा। अनुमिति का संबंध केवल अनुमान प्रमाण से है। अनुमान प्रमाण द्वारा प्राप्त ज्ञान ही अनुमिति है। अनुमान प्रमाण के पूर्ववत अनुमान, शेषवत अनुमान और सामान्यतो दृष्ट नाम से तीन भेद हैं। आचार्य शंकुक ने अनुमान सिद्धांत को रस पर लागू किया और स्पष्ट किया कि विभाव पूर्ववत अनुमान, अनुभाव शेषवत अनुमान व संचारी भाव सामान्यतो दृष्ट अनुमान है। अपने सिद्धांत के स्पष्टीकरण के लिए उन्होंने चित्र तुरंग न्याय का उदाहरण दिया है। जैसे चित्र में बने अश्व को देखकर दर्शक उस पर विश्वास कर लेता है, उसी प्रकार नायक की वेशभूषा, वाणी तथा उसके जीवन का अभिनय करने वालों में वह वास्तविक पात्रों का अनुमान कराता है। इस प्रकार आचार्य शंकुक ने राम को दार्शनिक आधार पर प्रतिष्ठित किया। आचार्य भट्ट नायक का भुक्तिवाद। आचार्य भट्ट नायक सांख्य दर्शन के मानने वाले थे। उनकी रस सूत्र की व्याख्या सांख्य सम्मत है। उनके अनुसार संयोग से अभिप्राय भोज्य भोजक भाव व निष्पत्ति से आशय भुक्ति से है। उनकी दृष्टि में रस की भुक्ति होती है। उन्होंने अपने सिद्धांत की स्थापना के लिए काव्य के तीन व्यापार माने हैं: अभिधा व्यापार, भावकत्व व्यापार और भोजकत्व व्यापार। अभिधा के द्वारा शब्द से अर्थ की प्रतीति होती है। भावकत्व साधारणीकरण है। भोजकत्व व्यापार द्वारा सामाजिक रस का भोग करता है। उसके राजस तामस गुण दब जाते हैं, उसमें सत्वोद्रेक उत्पन्न होता है। सात्विक भाव के उदय के कारण ही रस भोग्य होता है। आचार्य अभिनव गुप्त का अभिव्यक्तिवाद। आचार्य अभिनव गुप्त महत्वपूर्ण ध्वनिवादी आचार्य हैं। वे आनंदवर्धन के ध्वनि तत्व की व्याख्या करते हैं और भरत मुनि के रस तत्व की भी। वे भरत मुनि के रस सूत्र के चौथे व्याख्याकार हैं। उन्होंने रस सूत्र के विवादित शब्दों का अर्थ इस प्रकार किया है: निष्पत्ति, अभिव्यक्ति, संयोग, व्यंजक, व्यंग्य संबंध। अभिनव गुप्त की मान्यता है कि विभावादि और स्थायी भावों में पारस्परिक रूप में व्यंजक व्यंग्य रूप संयोग से रस की अभिव्यक्ति होती है। इसका अर्थ यह है कि विभावादि व्यंजकों के द्वारा रति आदि स्थायी भावों का साधारणीकरण होता है और ये ही श्रृंगार आदि रसों के रूप में अभिव्यक्त होते हैं। इसलिए विभावादि की स्थिति में ही रसों की अभिव्यक्ति भी संभव होती है, अन्यथा नहीं। नाटक या काव्य आदि के द्वारा सहृदय चित्त में मौजूद संस्कारों का साधारणीकरण होता है और ये देश काल, स्व पर आदि की चेतना से मुक्त होकर सुखयुक्त प्रतीति के कारण बनते हैं।
अभिनव गुप्त के बाद इस परंपरा में जिन आचार्यों ने अपना चिंतन प्रस्तुत किया है, उनमें धनंजय, धनिक, महिम भट्ट, मम्मट, विश्वनाथ व पंडित राज जगन्नाथ मुख्य हैं। संस्कृत के आचार्यों से इतर हिंदी के आचार्यों आचार्य रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर नगेंद्र व डॉक्टर आनंद प्रकाश दीक्षित आदि ने भी मौलिक विचार किया है। काव्यगत अनुभूतियों का किसी एक व्यक्ति तक सीमित न होकर उसकी सर्वसामान्य तक व्याप्ति ही साधारणीकरण है। जिस वस्तु का साधारणीकरण होता है, वह अपनी विशेषताओं का परित्याग करके सामान्य रूप में प्रतिष्ठित हो जाता है। उदाहरण के लिए, रावण द्वारा श्री राम की पत्नी सीता के अपहरण से श्री राम शोकाकुल हैं। यदि यह प्रसंग अभिनीत हो रहा है तो यह शोक सिर्फ़ श्री राम को नहीं होगा, बल्कि उपस्थित दर्शकों का शोक होगा। यही विशेष का साधारणीकरण होना है। आचार्य भट्टनायक, आचार्य अभिनव गुप्त, आचार्य धनंजय, आचार्य विश्वनाथ, पंडित राज जगन्नाथ के साथ ही साथ हिंदी के आचार्य रामचंद्र शुक्ल, बाबू श्याम सुंदर दास, बाबू गुलाब राय, आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी और डॉक्टर नगेंद्र ने भी साधारणीकरण पर अपना मत प्रकट किया है। रस निष्पत्ति की चर्चा करते हुए भरतमुनि रस को आस्वाद्य बताते हैं। उनके अनुसार ये आस्वाद नहीं है। इस प्रकार यह विषयगत न होकर विषयगत होता है। भरत के बाद रस की चर्चा भरत के रससूत्र के आधार पर ही हुई, किंतु आचार्यों ने इसे विषयगत बना दिया। आचार्य अभिनव गुप्त ने रस को अलौकिक बताया। वस्तुतः अनेक आचार्यों ने रस के स्वरूप पर विचार किया है, किंतु यदि आचार्य विश्वनाथ का उदाहरण देखा जाए तो उसमें सभी आचार्यों की बातों का अंतर्भाव हो जाता है। सत्वोद्रेका खंड स्वप्रकाशानंद चिन्मय वेद्यांतर स्पर्श शून्यो ब्रह्मस्वाद सहोदरः लोकोत्तर चमत्कार प्राणा कश्चित प्रमात्रभी स्वकारवद भिन्नत्वेनाय मास्वादयते रसः। इस उदाहरण के अनुसार रस का स्वरूप इस प्रकार है। रस आस्वाद रूप है। रस का आविर्भाव सत्वोद्रेक की स्थिति में होता है। रस अखंड है। रस वेदांतर स्पर्श शून्य है। रस स्वप्रकाशानंद है। रस चिन्मय है। रस लोकोत्तर चमत्कार प्राण है। रस ब्रह्मास्वाद सहोदर है।
रसानुभूति अनिवार्य रूप से आनंदमयी होती है। इसमें रजोगुण व तमोगुण का परिहार होकर एकमात्र सतोगुण का उद्रेक होता है। रसानुभूति ब्रह्मस्वाद सहोदर होने से अलौकिक है। रसानुभूति के लिए सहृदय होना आवश्यक है और रसानुभूति के समय व्यक्ति तन्मय होता है और उस समय उसे सभी सांसारिक बंधनों से मुक्ति होती है। जहाँ रस की सम्यक प्रतीति न हो, सिर्फ़ उसका आभास हो, वहाँ रसाभास होता है। आभास से अभिप्राय है अवास्तविक स्वरूप। निष्कर्ष रूप में कहा जा सकता है, काव्य नाटक को सुनने, देखने से पाठक या सहृदय को एक विलक्षण व अलौकिक आनंद प्राप्त होता है। यही रस है। भरत मुनि के प्रसिद्ध रस सूत्र के आचार्य भट्ट लोल्लट, आचार्य शंकुक, आचार्य भट्टनायक और आचार्य अभिनव गुप्त चार प्रमुख व्याख्याकार हुए हैं। काव्यानुभूतियों का किसी एक व्यक्ति तक सीमित न रहकर उसकी सर्वसामान्य तक व्याप्ति ही साधारणीकरण है। रस सत्वोद्रेक, अखंड, स्वप्रकाश, आनंदमय, चिन्मय, वेद्यांतर स्पर्श शून्य, ब्रह्मास्वाद सहोदर और लोकोत्तर चमत्कार प्राण से संपन्न है।